हमने भारत जोड़ो यात्रा की थी बीजेपी आरेसेस के लोग देश में 24 घंटा नफरत और हिंसा फिलाने की काम करते हैं मीडिया का पूरा कंट्रोल है तो हमने सोचा कि हम कन्या कुमारी से कश्मीर 4000 किलोमेटर चल के देश को महबबत का मेसेज दे और पिछली यात्रा में हमने एक नारा दिया नफरत के बाजार में महबबत की दुकान कोलनी है और यही हमारी कोशिश है क्योंकि हम जानते हैं कि देश नफरत से इंसा से प्रगती नहीं कर सकता है देश महबबत इज़त और भाईचारे से प्रगती कर सकता है वहिया यह बाजा बंद कर दो अब क्या करें तो काफी लोगों ने हमें कहा कि देखिया आपने आपने कन्या कुमारी से कश्मीर तक तो यात्रा कर दी मगर बेंगॉल का असाम का बाकी स्केट्स का क्या होगा और उन्होंने हमें कहा कि देखिया आपको मनेपूर से महराश्रा की भी भारजोड़ो यात्रा करनी चाहिए और बिल्कुल सही बात थी सही सोच थी इसलिए हमने मनेपूर से महराश्रा मनेपूर से महराश्रा हमने यात्रा की इस यात्रा में हमने नियाए शब भी जोड़ दिया है क्यूंकि आज के हिंदुस्तान में अलग-अलग तरीके के अन्याए हो रहे हैं किसी भी स्टेट पे चले जाए किसी भी युवा से पूछ लीजिए वह आपको बताएगा कि जितनी बेरोजगारी आज हिंदुस्तान में हैं वह पिछले 40-50 साल से नहीं हुई है सही बात है आर्थिक अन्याए समाजिक अन्याए महिलाओं के खिलाफ अन्याए किसानों के खिलाफ अन्याए मजदूरों के खिलाफ अन्याए अलग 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 तरीके अन्याए नरेंद्र मोदी की सरकार कर रही है किसानों के साथ आपने देखा पूरे देश के किसान कड़े हो गए नरेंद्र मोदी जी अपने काले कानून लाए थे जो किसान का है उन्होंने वो चीनने की कोशिश की और शुकर है कि देश के किसान एक साथ खड़े हो गए तो हमने इसलिए नियाय शब भी अपनी आत्रा में जोड़ा है समाजिक नियाय जिसका सबसे बड़ा कदम जाती जनगरना होगा कास सेंसस होगा उसको हमने करने का निर्ने लिया है हमारी सरकार आएगी तो पूरे देश में हम जाती जनगरना लागू करेंगे पता लगाएंगे पिछडे कितने हैं धलित कितने हैं आदिवासी कितने है तो ये हम आपके सामने पांच नयाए प्याँ पांच नयाए के हम कदम रखना चाहते हैं समाजिक नयाए आर्थिक नयाए किसानों के लिए नयाए महिलाओं के लिए नयाए और जो हमारे श्रमिक मजदूर है उनके लिए नयाए ये हम आपके सामने रखना चाहते हैं ये हमारी जो यात्रा होती है इसमें हम लंबे बाशन नहीं देते हैं हम पेंगॉल पेंगॉल देखिए ये आज देश में विचारधारा की लड़ाई चल रही है एक तरफ नफरत और हिंसा की विचारधारा और दूसरी तरफ मोहबत इस साइड हो जाता हूँ दूसरी तरफ मोहबत भाईचारे की विचारधारा और मैं बिंगॉल से बिंगॉल के हर नागरिक से कहना चाहता हूँ आप लोग देश को रास्ता दिखाते हो आप इंटेलेक्चुल लोग हो और बिंगॉल से बड़े बड़े इंटेलेक्चुल आए है रविंद्रनाठ टगोर जी आए है अमर्तिया सेंजी आए है आपको सबसे ज़्यादा नोबेल प्राइज मिले है तो आपकी जिम्मेदारी बनती है सुभाष चंद्र बोश जी आए तो आपकी जिम्मेदारी बनती है कि विचारधारा की जो लड़ाई चल रही है RSS की नफरत की जो विचारधारा है उसके सामने आपको खड़ा होना पड़ेगा एक साथ खड़ा होकर आपको इस विचारधारा के साथ के खिलाब लड़ना होगा आपने मुझे इतना प्यार दिया यात्रा में अपने पूरी शक्ति डाल दी पूरा प्यार डाल दिया इसके लिए मैं आपको दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं बहुत बहुत धन्यवाद दन्यवाद जैन क्या बात है हां जी देखिए उनका नाम लेना पड़ेगा गनिकान जोधरी जी का नाम लेना पड़ेगा जिन्होंने आपके लिए सब के लिए बहुत बड़ा काम किया यहां पे तो उनको उनका नाम लेना पड़ेगा और उनकी याद करनी पड़ेगी झाल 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 झाल